हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं Gurmej sir Daksh academy ladwa YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जो रीजनिंग और मैथ्स दोनों में इक्वली इंपॉर्टेंस रखता है। जानवरों की संख्या पर आधारित बहुत से क्वेश्चन आपके पास बच्चों आते हैं और आप कंसेप्ट में या ट्रिक्स में चले जाते हैं, जिसकी वजह से आपका टाइम जो है वो काफ़ी वेस्ट होता है। आज हम जिस तरह के क्वेश्चंस कराएंगे बच्चों आपके पास, उसमें ना बहुत ज़्यादा डीपली कंसेप्ट में जाने की ज़रूरत है, ना ही जो ट्रिक्स याद रखने की ज़रूरत है। डायरेक्टली हम स्टेटमेंट को पढ़ेंगे और उसके बेस पे हम उन क्वेश्चंस को करेंगे। एक क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। ये क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा क्वेश्चन लगता है बच्चों आपको, लेकिन है बहुत ईजी। हम इसको इतने सिंपल वे से कराएंगे आपके पास कि विद इन सेकंड आप इसका आंसर निकाल पाएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, स्टार्ट करने से पहले आप एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये आपके सामने स्क्रीन पर कुछ लिखा हुआ मैंने, पैर, सिर, चार पैर और दो पैर। इस लाइन का मतलब आप समझ लीजिएगा, क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी होंगे। जैसा फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर अब देख रहे हैं, तो उस क्वेश्चन में देखिएगा आपको कैसे इन क्वेश्चंस दिए जाते हैं आपके पास। या तो सिरों की संख्या आपके पास होगी, पैरों की संख्या आपके पास होगी, आपको चार पैर वाले निकालने होंगे, उसमें वो जानवर कोई भी हो सकता है। मैं आपको एक कंसेप्ट क्लियर करवा देता हूँ, उसके बाद आप इसको बिल्कुल ईजी वे में कर पाओगे विद इन सेकेंड्स। यस, देखिएगा चार पैर वाले होंगे उसमें जानवर, दो पैर वाले होंगे, उसमें नाम कुछ वो दे सकता है, ठीक है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हो, उसमें आपको दिया गया है भेड़ और गडरिये, जिसमें बच्चों भेड़ें जो हैं वो चार पैर वाले हैं और जो गडरिये हैं वो दो पैर वाले हैं। ओके, ये आपकी कॉमन अंडरस्टैंडिंग है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। लेकिन हम इसको कंसेप्ट बेस्ड ज़्यादा डीपली ना जाकर डायरेक्ट क्वेश्चन हम कैसे करेंगे उसमें देखिएगा। ये देखिएगा पैर हैं बच्चों आपके पास, सिर हैं, ये चार पैर हैं और ये दो पैर हैं। सबसे पहले तो जो पैरों की संख्या दे रखी होती है वो जो आप यहाँ पे लिखेंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में पैरों की संख्या कितनी दे रखी है बच्चों आपके पास, नाइन्टी दी हुई है। और सिरों की संख्या कितनी दे रखी है बच्चों, इसमें थर्टी फाइव दे रखी है। ओके, सबसे पहला काम आपने ये करना है कि पैरों की संख्या को इस तरह से लिखकर, अभी तो मैं समझा रहा हूँ, फिर आप डायरेक्ट इसमें स्टेटमेंट में ही कर दोगे इस क्वेश्चन को। देखिएगा जरा, सबसे पहले तो आपने इसको टू से डिवाइड करना है। टू से डिवाइड करने से बच्चों कितना आता है, फोर्टी फाइव आता है। इन दोनों का डिफरेंस निकालिएगा। यस, इन दोनों का जो डिफरेंस आता है वो कितना आता है बच्चों, टेन। उसको लिख देंगे आप यहाँ पे। यानी कि जब आप इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो सबसे पहले चार पैर वाले जो भी वो जानवर देगा उसका आंसर आपके पास आ जाएगा। अब देखिए अगर दो पैर वाले भी निकालने हैं तो आप इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा बच्चों आपके पास वो होगा ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास जो भेड़ों की संख्या वो आपके पास टेन आई है और जो आपके पास गडरियों की संख्या वो बच्चों आपके पास ट्वेंटी फाइव आई है। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन आपके लिए होंगे बच्चों ये, सिर्फ आपने इस कंसेप्ट को अच्छे से समझ लेना है। तो सबसे पहले क्या करना बच्चों, हमने जो पैर दे रखे हैं उसको टू से डिवाइड करना है, उसमें से सिरों की संख्या माइनस करनी है। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना कि पहले आपके पास चार पैर वालों की संख्या आएगी, फिर उसने जो भी क्वेश्चन में पूछा, कई बार वो दोनों पूछ लेता है, कई बार वो सिर्फ एक के बारे में पूछता है। तो एग्जामिनर जैसा पूछे उस, उसके हिसाब से आपने उसके आंसर्स करने हैं। ओके, देखिए कितना ईजी है। अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड को बच्चों एक बार।
क्या दिया गया इसमें? मुर्गियां और गायें दे रखी हैं। तो मुर्गियों की दो टांगें होती हैं और गायों की चार टांगें होती हैं, उससे कंफ्यूज मत होना, सिर्फ आपने ध्यान रखना है। और कितने पैर दिए गए हैं बच्चों इसके अंदर आपके पास? 140 पैर दिए गए हैं। तो इस तरह से समझ में आएगा होगा। सबसे पहले पैरों की संख्या को हम लेंगे, फिर उसके बाद बच्चों इसमें सिरों की संख्या कितनी दी गई है? 48। तो आप क्या करेंगे बच्चों, सबसे पहले जो पैरों की संख्या उसको 2 से डिवाइड करेंगे और ये आप स्टेटमेंट में ही कर देंगे। ओके, तो सबसे पहले हमने क्या किया बच्चों, यहाँ पे इसको डिवाइड कर दिया। अब देखिए इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, लाइनें लगाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आपके पास आंसर आएगा। इसमें से आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जैसे आपने सब्ट्रैक्ट किया तो ये 22 आ गया बच्चों। ये किसकी संख्या है आपके पास? ये बच्चों गायों की संख्या आई है, ये ध्यान रखिएगा, चार पैर वाले। हमने इसको रिप्रेजेंट किया है इस तरह से और इसको रिप्रेजेंट किया इस, इस तरह से। ओके, तो ये सबसे पहले गायों की संख्या आई है आपके पास। अब अगर वो आपसे मुर्गियों की संख्या भी पूछता है तो आप इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो बच्चों कितना आएगा वो 26। तो ये जो 26 आया ये आपके पास क्या आया बच्चों? मुर्गियाँ आई हैं। ओके, क्लियर होगा आई थिंक ये पॉइंट। ये क्या आ गया बच्चों आपके पास? मुर्गियाँ आ गई आपके पास। तो सिंपल सा है बच्चों, क्लियर है? ओके, आई होप ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा आपको। सबसे पहले बस आपने क्या करना है, जब आप स्टेटमेंट में देखते हैं तो पैरों की संख्या को 2 से डिवाइड करेंगे, सिरों की संख्या उसमें से माइनस कर देंगे तो चार पैर वालों की संख्या आपके पास आएगी। फिर आप उसमें से भी माइनस कर देंगे दोबारा से तो आपके पास दो पैर वाले, जो भी पूछा उसने उस तरीके से आप लिख सकते हैं। सिर्फ आंसर में एक बात का ध्यान रखना, कई बार अगर वो दोनों देता है तो ये देखना कि पहले उसने मुर्गियां दी हैं, मुर्गियों की संख्या पूछी है, गायों की संख्या पूछी है, क्योंकि अगर ये दोनों इस तरह से करते 26 और 24 तो आपके लिए मुश्किल क्रिएट हो जाती है बच्चों। तो थर्ड क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज किया है, ये क्वेश्चन नंबर 1 था हमारा, ये question number 2, question number 3 में भी तो हमने थोड़ा सा चेंज किया है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास इस तरह के क्वेश्चन आए, हमारी क्लास में आपको यही होगा बच्चों। कंसेप्ट क्लियर होने के बाद फिर हम क्वेश्चंस की लैंग्वेज चेंज करते हैं, जैसा एग्जामिनर पूछ सकता है उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चंस कराते हैं। तो थ-, थर्ड क्वेश्चन में आप देख रहे हैं चूहे और कबूतरों की आपको क्या दे रखा है बच्चों इसमें। इसमें आपको ये कहा गया है कि जो 16 पैर हैं, ओके ध्यान से देखिएगा, इसमें डायरेक्ट मत कीजिएगा, ऐसे ही आप क्रैमिंग मत कीजिएगा। चूहों की, चूहे और कबूतरों की संख्या में आपके पास जो 16 पैर दिए गए हैं वो ये कहा गया है कि सिरों की संख्या से 10 ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले तो हम वही लिखेंगे, 16 आ जाएगा हमारे पास। अब 10 ज़्यादा है तो 10 इसमें से माइनस करते हैं तो सिरों की संख्या आपके पास कितनी आई बच्चों, 6 आई है। ओके, आगे वही सेम कंसेप्ट आपके पास रहेगा। आप 2 से इसको डिवाइड करते हैं तो बच्चों कितना आता है, 8। अब इसमें से माइनस करोगे तो कितना आएगा बच्चों, ये आएगा 2 आपके पास। तो ये किसकी संख्या आई आपके पास, चूहों की संख्या आई। अब इन दोनों को माइनस करोगे तो बच्चों आएगा 4। ये किसकी संख्या आई बच्चों आपके पास, कबूतरों की संख्या आई।
ओके, क्लियर हो गया पॉइंट। अब देखिए आप इसको चेक भी कर सकते हैं। चूहों के चार पैर होते हैं तो आप चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका एट आ जाएगा आपके पास। इसी तरह से कबूतरों के दो पैर होते हैं, उसको टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास कितना हो जाएगा बच्चों, एट आ जाएगा। हालांकि एग्जामिनर सिर्फ आपसे संख्या पूछ रहा है, लेकिन आपको कंसेप्ट बिल्कुल सॉलिड क्लियर होना चाहिए। अब देखिएगा इन दोनों पैरों की संख्या को आप प्लस कर देते हैं तो आपके पास कितना बनता है, सिक्सटीन आता है। और यहाँ पे बच्चों आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे सिक्स दिया गया है, तो जब आप इन दोनों को प्लस करते हैं तो सिक्स। ये बच्चों फोर्थ और फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो इसी कंसेप्ट के ऊपर डिपेंड करेगा आपके पास। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर बच्चों आपके सामने स्क्रीन पर है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, समझ लीजिएगा इसको, पहले पढ़ लीजिएगा। आपके पास इसमें क्या दिया गया उसको देखिएगा और क्या हमें निकालना है वो चीज़ देखिएगा इसके अंदर। इसमें बच्चों आपको दिया गया है कि जो आदमी हैं और जो घोड़े हैं उनकी संख्या बराबर दी गई है, दोनों की संख्या आपके पास बराबर है। लेकिन अगर हम बात करें तो इसके दो पैर होते हैं हमारे पास और इसके चार पैर होते हैं, जो भी मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको समझाया था। थोड़ा सा ही चेंज आएगा बच्चों, इसके बाद फिर आप इसको इजी कर देंगे। तो इसमें पैरों की संख्या बच्चों हमें दे रखी है कुल, तो इसका मतलब जो आदमी है मालिक हैं घोड़ों के, उनकी संख्या कितने बनेगी, टू एक्स। और यहाँ पे हम इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि घोड़े के चार पैर होते हैं, तो आपके पास आएगा फोर एक्स। क्लियर है। और कुल संख्या आपको दे रखी है ये सेवेंटी। इसमें बच्चों थोड़ा सा एक चेंज है। एग्जामिनर ने क्या कहा अब की बार आपको कि जो आदमी हैं आधे तो पैदल चल रहे हैं और आधे घोड़ों के ऊपर बैठे हैं, तो आधे का मतलब क्या होता है बच्चों, इसमें हम टू करेंगे। ओके, तो इसका मतलब पैर तो आधे रह गए ना हमारे पास, तो टू से इस तरह से किया हमने। फोर प्लस में वन कितना होता है बच्चों, फाइव एक्स होता है, जो सेवेंटी के इक्वल आता है। तो एक्स की वैल्यू की जब आप इसको कैंसिल आउट करते हैं तो फोर्टीन आएगा आपके पास। ये सिर्फ मैंने समझाया है, उसके बाद आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। X is equal to fourteen आ गया। फोर्टीन देखिएगा बच्चों, आदमियों की संख्या वही है और घोड़ों की संख्या वही है, तो फोर्टीन आपके पास आंसर आ जाता है। आई थिंक ये क्लियर हो गया होगा आपके पास। चलिएगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने स्क्रीन पर है। ये थोड़ा सा अलग हटके क्वेश्चन है, देखते हैं। पहले आप क्वेश्चन को समझ लीजिएगा, फिर हम उसके बाद करते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा क्या दिया गया बच्चों इसके अंदर। इसके अंदर जो पैरों की संख्या है वो सिरों की संख्या के दुगने से चौबीस अधिक है। ओके, आपके पास भैंस दी गई है, ओके, और साथ में आपके पास क्या दिया गया, बत्तख। क्लियर है पॉइंट। अब मान के चलो कि भैंसों की संख्या एक्स है और जो बत्तखों की संख्या है वो वाई है, तो इसका मतलब जो आपके पास भैंसों के पैरों की संख्या होगी वो फोर एक्स होगी, जो बत्तखों के पैरों की संख्या होगी वो टू वाई होगी। आपने इन दोनों को प्लस कर दिया। एग्जामिनर ने क्या कहा, पैरों की संख्या जो है जब आप इनके सिरों की संख्या को करते हैं तो एक्स प्लस वाई आ जाएगा आपके पास। ओके, एग्जामिनर क्या कहता है बच्चों, ध्यान से समझ लें, पैरों की संख्या सिरों की संख्या के दुगने से ट्वेंटी फोर अधिक है। कंफ्यूज ना होइएगा ज़्यादा, कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। पैरों की जो संख्या है वो सिरों के संख्या के दुगने से ट्वेंटी फोर ज़्यादा है। ज़्यादा का मतलब डिफरेंस आपके पास आएगा फोर एक्स प्लस में टू वाई माइनस में टू एक्स, और यहाँ पे भी आपके पास माइनस आएगा और इक्वल टू ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे बच्चों टू वाई से टू वाई कैंसिल हो जाएगा आपके पास, तो फोर एक्स में से टू एक्स गया तो आपके पास कितना होगा टू एक्स और ट्वेंटी फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों ट्वेल्व आ जाएगी आपके पास। That is your answer. तो कंसेप्ट बेस्ड भी थोड़े से क्वेश्चन आपने देख लेने, लेकिन ये भी इजी होते चले जाएंगे। तो बच्चों मैंने पूरी कोशिश करी है कि हम कंसेप्ट बेस्ड भी और जो बिना ट्रिक के भी हम कैसे कर सकते हैं वो क्वेश्चन हमने सारे इसमें करे हैं। एग्जामिनर कितने क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो हमने कोशिश करी है। तो बच्चों आपको क्लास पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.